23 मार्च को हमारे देश में अमर शहीद स्मृति दिवस मनाया जाता है। दोस्तों, ये बहुत दुखद बात है कि इस दिवस को जैसे हम 15 अगस्त और 26 जनवरी को मनाते हैं, उस प्रकार से हर्षोल्लास के साथ नहीं मनाते हैं। लेकिन आइए दोस्तों, ये मेरा कर्तव्य है कि अपने देश के हर एक नागरिक को इसके प्रति जागरूक करना, जो 23 मार्च को हर साल हमारे देश में शहीद स्मृति दिवस मनाया जाता है। दोस्तों, हमारे देश में जब अंग्रेजों ने पूर्ण रूप से शासन प्रारंभ कर दिया था, जब वो हम हिंदुस्तानी को डराने धमकाने लगे, तब हमारे देश के एक वीर जवान भगत सिंह ने उनसे क्या कहा, आइए मैं आपको बताता हूं। उन्होंने कहा, मैं चार शब्द में इसे कहना चाहूंगा कि डर कर भाग जाने वालों में से हम नहीं, डर कर भाग जाने वालों में से हम नहीं, वतन के लिए मिटना भी पड़े तो कोई गम नहीं। डर कर भाग जाने वालों में से हम नहीं, वतन के लिए मिटना भी पड़े तो कोई गम नहीं। देखना है तो तराजू पे तौल के देख लो, हमारी ताकत दुनिया में किसी से कम नहीं। ये हमारे देश के वीर सपूत भगत सिंह ने अंग्रेजों से कहा था। इसके बाद भी जब अंग्रेज नहीं मान रहे थे तो उनके एक और साथी राजगुरु और दूसरे साथी सुखदेव ने क्या कहा, आइए मैं आपको वो भी क्रमशः बताता हूं। एक साथी ने उनसे कहा, राजगुरु और सुखदेव ने उनसे कहा कि जब चल पड़ेगी आंधी तब रह न जाओगे, जब चल पड़ेगी आंधी तब रह न जाओगे, हिंदुस्तानी जंग की शुरुआत तुम सह न पाओगे। अरे जब चल पड़ेगी आंधी तब रह न जाओगे, हिंदुस्तानी जंग की शुरुआत तुम सह न पाओगे। तुम्हारी हालात कुछ ऐसी हो जाएगी, किसी से कुछ कहना तो चाहोगे मगर कह न पाओगे। दोस्तों, इसके बाद भी जब अंग्रेज नहीं माने तो हमारे देश के वीर सपूत भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव, इन तीनों ने एक बार फिर से मिलके उनसे कहा, एक बार फिर से इन तीनों ने अंग्रेजों को ललकारते हुए कहा कि भारत को शिकस्त कर देना कोई आसान काम नहीं, भारत को शिकस्त कर देना कोई आसान काम नहीं, अरे पल में पी जाओगे यह कोई जाम नहीं। भारत को शिकस्त कर देना कोई आसान काम नहीं, पल में पी जाओगे यह कोई जाम नहीं। अरे इस वतन को मिटाने की कोशिश क्यों करते हो, वीरों की भूमि है ये, कागज पे लिखा कोई नाम नहीं। दोस्तों, इन सभी वीर सपूतों ने हमारे देश के लिए हंसते हंसते अपने जान को लुटा दिया, अपने जान क्या अपना सर्वस्व लुटा दिया। हमारे देश के एक और वीर सपूत जिनका नाम नेताजी सुभाष चंद्र बोस है, उन्होंने जब खूनी हस्ताक्षर की, उन्होंने जब देश के लिए स्वतंत्रता संग्राम प्रारंभ किया, तब क्या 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 हुआ, मैं कुछ पंक्ति के आधार पे आपको सुनाता हूं, उनके बारे में बताता हूं, जिसका नाम है, टाइटल है खूनी हस्ताक्षर। वह खून कहो किस मतलब का जिसमें उबाल का नाम नहीं, वह खून कहो किस मतलब का जिसमें उबाल का नाम नहीं, वह खून कहो किस मतलब का जो आ सके देश के काम नहीं, वह खून कहो किस मतलब का जिसमें जीवन रवानी है, जो परवश होकर बहता है वह खून नहीं वह पानी है। उस दिन उस दिन लोगों ने खून की कीमत सही सही पहचानी थी, जिस दिन सुभाष ने बर्मा में मांगी उनसे कुर्बानी थी। बोले स्वतंत्रता के खातिर बलिदान तुम्हें करना होगा, बोले स्वतंत्रता के खातिर बलिदान तुम्हें करना होगा, तुम बहुत जी चुके हो लेकिन आगे तुम्हें मरना होगा। आजादी के चरणों में जो जयमाल चढ़ाई जाएगी, आजादी के चरणों में जो जयमाल चढ़ाई जाएगी, वह सुनो, वह सुनो, तुम्हारे शीशों के फूलों से गूंथी जाएगी। आजादी का संग्राम कहीं पैसों पर खेला जाता है, आजादी का संग्राम कहीं पैसों पर खेला जाता है, या शीश कटाने का सौदा नंगे सर झेला जाता है। यूं कहते कहते वक्ता के आंखों में खून उतर आया, यूं कहते कहते वक्ता के आंखों में खून उतर आया, मुख रक्त वर्ण सा हो उठा, दम की उनकी रक्तिम काया। अजानु बाह ऊंची करके हुए बोले, अजानु बाह ऊंची करके हुए बोले, रक्त मुझे तुम देना, इसके बदले भारत की आजादी तुम मुझसे लेना। हो गई सभा में उथल पुथल, सीने में दिल न समाती थी, हो गई सभा में उथल पुथल, सीने में दिल न समाती थी, स्वर इंकलाब के नारों से कोसों तक छाए जाते थे। हम देंगे देंगे खून यही शब्द यही सुनाई देते थे, रणभूमि में जाने को युवक खड़े तैयार दिखाई देते थे। वह आगे आए, वह आगे आए जो इस पर खूनी हस्ताक्षर करता हो, वह आगे आए जो इस पर खूनी हस्ताक्षर करता हो, मैं कफन बढ़ाता हूं। वह आगे आए जो इस पे खूनी हस्ताक्षर करता हो, मैं कफन बढ़ाता हूं, आए जो इसको हंस कर लेता हो। सारी जनता हुंकार उठी हम आते हैं हम आते हैं, सारी जनता हुंकार उठी हम आते हैं हम आते हैं, ये लो माता के चरणों में अपना रक्त चढ़ाते हैं। साहस से साहस से बढ़े युवक का उस दिन देखा था, बढ़ते ही आते आते थे। साहस से भरे युवक का उस दिन देखा, बढ़ते ही आते आते थे चाकू छुरी कटारियों से, चाकू छुरी कटारियों से वे अपना रक्त गिराते थे। फिर उसी रक्त की स्याही में, फिर उसी रक्त की स्याही में वे अपनी कलम डुबोते थे, आज़ादी के परवाने पर हस्ताक्षर करते जाते थे। फिर उसी रक्त की स्याही में वो अपनी कलम डुबोते थे, आज़ादी के परवानों पर हस्ताक्षर करते जाते थे। उस दिन तारों ने देखा हिंदुस्तानी विश्वास नया, उस दिन तारों ने देखा हिंदुस्तानी विश्वास नया, जब लिखा महारणवीरों ने खून से अपना इतिहास नया। दोस्तों, ये एक ऐसी कविता थी जिसे आप खूनी हस्ताक्षर के नाम से जान सकते हो या कह सकते हो। अंतिम शब्द में अपना समाप्त करने से पहले आपसे अपनी चार लाइन कहना चाहूंगा अभी के तात्कालिक दुश्मनों के लिए कि नजर उठाकर मत देखो ये शरारत है, नजर उठाकर मत देखो ये शरारत है, किसी से पूछ कर तो देखो क्या इसकी इबारत है। नजर उठाकर मत देखो ये शरारत है, किसी से पूछ कर तो देखो क्या इसकी इबारत है। सीमा से ही लौट जाओ वरना मारे जाओगे, आतंकियों का कोई कुटिया नहीं, वीरों का ये भारत है। दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि इस कविता को, इस लाइन को सुनने के बाद आपके मन में एक बार फिर से देशभक्ति की भावनाएं हिलोरा मारने लगी होगी, हिलोर मारने लगी होगी। एक बार फिर से आपका खून खौल गया होगा कि अपने देश के शत्रुओं को अगर कोई है तो उसे इसी क्षण अभी समाप्त कर देना चाहिए। मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको पसंद आई होगी और अब आप जिंदगी में कभी नहीं भूलोगे कि 23 मार्च को अमर जवान ज्योति दिवस मनाया जाता है। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपके लिए कुछ ना कुछ बेनिफिशियल जरूर रही होगी। अगर वाकई कुछ ऐसा है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कम से कम 10 लोगों को शेयर करें कि 23 मार्च तक ये वीडियो पूरे हिंदुस्तान में फैल जाना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो एक बार फिर से कहूंगा कि आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके उसके बेल आइकन के बटन को दबा दें। एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।